Hello everyone, welcome to Beat the Street. तो आज हम बात करने वाले supreme court का जो जजमेंट आया है loan moratorium case के ऊपर। इस वीडियो में हम उसका पूरा इम्पैक्ट जानेंगे, किस सेक्टर को कितना फ़ायदा है, यानी बैंकिंग सेक्टर को क्या फ़ायदा है और यहाँ पे जो लोग हैं, जिन लोग ने लोन लिया है, जनता, उनको कितना फ़ायदा है, ये सारी चीज़ें एकदम सरल हिंदी भाषा में हम लोग जानेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। चलिए, सबसे इम्पोर्टेंट आज supreme court के केस में क्या हुआ है, तो supreme court ने क्या किया है, जो पहले जो इंटरेस्ट वेवर था, इंटरेस्ट ऑन interest waiver जो केवल दो करोड़ रुपए तक के लोन के लिए था, अब उसको यहाँ पे बढ़ाकर पूरी वो लिमिट हटा दी है। यानी गवर्नमेंट ने पहले बोला था कि हम लोग केवल दो करोड़ तक के लोन पर ही ये स्कीम देंगे, यानी जो वेवर ऑफ इंटरेस्ट है उसको केवल दो करोड़ तक के लोन को ही दिया जाएगा, लेकिन वो हटा दिया गया है। तो उस लिमिट को यहाँ पे हटा दिया गया है। अभी यहाँ पे क्या होगा, देखिए अभी सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे है कि supreme court ने वो लिमिट तो हटा दी है दो करोड़, मतलब अभी सभी लोन को इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट का यहाँ पे वेवर मिलेगा। अब इससे एक चीज़ हो रही है कि अभी जो बैंक्स हैं उनको ज़्यादा यहाँ पे कॉस्ट बियर करनी पड़ी, तो बैंक्स के लिए हो सकता है थोड़ा बहुत नेगेटिव हो, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो इंटरेस्ट वेवर किया जाएगा ये गवर्नमेंट बियर कर रही है, तो ओवरऑल जो यहाँ पे कॉस्ट बियरिंग है वो यहाँ पे सरकार पे आती है, लेकिन बैंक्स को फिर भी थोड़ी बहुत प्रोविज़न वगैरह बनाने पड़ेंगे और प्रोसेसिंग वगैरह करनी पड़ेगी, लिक्विडिटी और प्रोविजंस वगैरह करने पड़ेंगे। लेकिन ओवरऑल जो बैंकिंग सेक्टर हमने देखा वो आज पॉजिटिव ही ट्रेड कर रहा था। तो बैंकिंग सेक्टर में यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जैसा बहुत जन बोल रहे हैं कि बैंकिंग सेक्टर में ये है। लेकिन मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, यहाँ पे कंप्लीट वेवर ऑफ इंटरेस्ट के लिए यहाँ पे supreme court ने मना कर दिया है, ठीक है। Moratorium एक्सटेंड करने से भी मना कर दिया है। वहीं पे अगर इन्वोकेशन ऑफ रिजोल्यूशन मैकेनिज्म को भी यहाँ पे मना कर दिया है, ठीक है ना। वहीं पे अगर सेक्टर वाइज जो रिलीफ्स थे प्रोवाइडेड बाई, तो ये भी यहाँ पे मना कर दिया गया है, ठीक है। सेक्टर वाइज रिलीफ जो आरबीआई ने बताए थे उसके लिए भी मना कर दिया गया है। और यहाँ पे कोई भी फर्दर रिलीफ और पैकेजेस नहीं दिए जाएंगे इस पर्टिकुलर सेक्टर या इस केस से रिलेटेड, ठीक है। अभी यहाँ पे एक और बात जो और इम्पॉर्टेंट है जो आप सभी को जाननी चाहिए, अगर आप बैंकिंग सेक्टर से जुड़े हुए हैं या बैंक के शेयर्स होल्ड करते हैं, तो जो एनपीए क्लासिफिकेशन पे यहाँ पे रोक लगा रखी थी उसको भी अब यहाँ पे हटा दिया गया है। तो अभी आप देखेंगे इकतीस मार्च के जब भी रिजल्ट आएंगे दो हज़ार इक्कीस के बैंकों के, तो आपको यहाँ पे एनपीए ज़्यादा दिखेंगे, ठीक है। लेकिन ये सारे जो एनपीएज है इनका ऑलरेडी प्रोविजन बन चुका है और ये सारे जो फिगर्स है एनपीए के, परफॉर्मा एनपीए के नाम से यहाँ पे बैंक ने अपने अपने क्वार्टर रिजल्ट्स में बताए थे, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। ओवरऑल जो ये खबर है ये पूरे सेक्टर के लिए पॉजिटिव है, क्योंकि यहाँ पे इंटरेस्ट का जो वो है बर्डन है वो अभी सरकार बियर करेगी और सभी लोन्स पर यहाँ पे ये इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट वेवर का यहाँ पे दिया जाएगा। लेकिन मैं फिर से बताना चाहूँगा कि किसी भी तरह का वापस अब इसमें और कोई सुनवाई नहीं होएगी और कंप्लीट इंटरेस्ट वेवर नहीं होगा, Moratorium को एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। तो ये बहुत ही एकदम संक्षिप्त में हम लोग ने फटाफट से बता दिया है कि क्या-क्या होने वाला था और क्या-क्या हो सकता है। अभी आप लोग को क्या है, जिन लोग का भी दो-दो करोड़ से ज़्यादा का लोन है उन्हें नेक्स्ट मंथ में या फिर शायद इकतीस मार्च के लगभग या फिर अप्रैल के महीने में उनको यहाँ पे इंटरेस्ट का ये जो ज़्यादा चार्ज किया है वो उनको पैसा बैंक से मिलने लग जाएगा। ये वीडियो यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा हमारे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा और ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा सभी लोगों के साथ जिन लोग का लोन वगैरह या जो बैंकिंग स्टॉक से जुड़े हुए हैं, ताकि उन सबको ये सारी चीज़ें समझ सके और पता चल सके। Thank you.